तो आपकेशन पैकेज होगा एक्सल तो एक्सल में अभी आपको वीडियो के माधिम से हम वाट कैसे ने बॉपब वना सकते हैं ओपन और GDK वर्क बुक open कर सकते हैं, save कर सकते हैं, close कर सकते हैं, इसके आप जो पिछली वीडियो में हमने इसको सारे को step by समझा दिया था, अभी उसी step को अभी हम practical यानि की laptop के माध्यम से आपको समझा रहे हैं, अभी हम excel को खोलेंगे, यहां start पे जाके click करेंगे, एक pop up मीनू खुलेगा, जहां लिखा रहेगा all program, all program पे click करते हैं, और फिर हम जाते हैं office पे, यहां Microsoft Office लिखा हुआ है, Microsoft Office पे जाका click करते हैं, तो उसका pop up मीनू खुलता है, और यहां लिखा हुआ है Microsoft Excel, तो एक्सेल उसका application software है, तो यहां पर click करते हैं, और यह आपका Excel का workbook खुल जाएगा, यह एक्सेल का workbook खुल गया, अब यहां आपको बताये गया है कि new workbook खुलना है, तो new workbook खुलने के लिए, अब यह document बंद है, आप यहां new workbook खुलना है, तो new workbook खुलने के लिए keyboard के माध्यम से CTRL plus N प्रेस करते हैं, लेकिन अगर हमको menu यूज करना है, तो file menu जो दिया हुआ है, उस menu में जाकर यहां पर new लिखा हुआ है, new पर click करेंगे, तो यहां आएगा blank document workbook, तो blank workbook को select करते हैं, और नीचे जाकर यहां पर create कर देते हैं, नीचे create option है, create पर हम click कर देते हैं, और जैसे ही हम create पर click करते हैं, हमारा workbook जो है, जो blank workbook है, वो खुल जाता है, यहां आपको देख रहे हैं, यहां पर लिखा हुआ है book 1, यहां और यहां लिखा हुआ है Microsoft Excel, अब यह हो गया new, यानि new करने का step है, कि file menu में जाकर, हम new button पर press करते हैं, तो यह जो है, एक blank workbook हमारे सामने खुल जाता है, अगर हम इसको में काम करने के बार, जैसे हम हम काम करते हैं इसमें, जैसे यह cell active है, एवन cell active है, और यहां पर हम number type कर रहे हैं, फिर इसके बगल में फिर number type किये, कुछ भी काम करने के बाद, अगर हम numbers में type करते हैं, तो काम कर रहे हैं, यानि कि जो cell active है, उस cell में हम number जो है, वो प्रेस कर रहे है, कीबोर्ड के माधियम से, अब जो इस document में, यानि जो workbook खुला है, इसके work sheet में हम यहां entry किये हैं, यानि number type किये हैं, अब काम करने के बाद इसको आपको save करना है, इस work sheet को, तो file menu में जाकर, यहां जो है, option दिया हुआ है, save as, save as option या save पर हम click करते हैं, यहां mouse हम click कर दिये, click करने के बाद screen पे एक dialer box appear होता है, जहां यहां पे लिखा हुआ है file name, यानि आपको जो work sheet जो काम कर रहे हैं, या workbook, उसको save करना है, तो इसके लिए file name देना होगा, पहली बार आगर आप document बना रहे हैं, तो उसको file name type करना होता है, file name देना होता है, तो इसमें यहां हम file name देते हैं, जैसे file name दे दिए, sm, d, sm ग दे दिए sm, और यहां पे save button पर click कर दिया है, से बटन से बटन पर हम क्लिक कर दिए आप देख रहें कि यह फाइल से हो गया यहां जो बूक वन लिख रहा था आप यहां पर एस बी म लिख रहा है यानि सबिएम नाम से यह वर्क बूक जो है वो से भोगया अब इस जो डॉकमेंट खुला हुआ है अब यह आपका इसको ब कर देंगे close यह बन जो है आप देख रहे हैं कि excel खुला हुआ है और वर्कबुक बंद हो गया इसमें काम कर रहे थे वर्क वर्क बंद हो गया है आप इसको open करना है यानि existing file जो पहले से बना हुआ है उस file को फिर से खोलना है open करना है open करने के लिए पिर यहां पर फाइल मेनू में जाएंगे यहां option दिया हुआ है open open पर क्लिक करेंगे हम यहां से भी डायरेक्ट पर कर सकते हैं चुकि डिसेंट आप देख रहे हैं कि फिर से खुल गया यहां sbm दिखा रहा है और यह हो गया यानि कि फाइल मेनू में जब हम फाइल मेनू पर क्लिक करते हैं तो new open save और close यानि कि close बटन जो है यह सभी जो काम करना डॉकुमेंट से संबंदित वह सारा जो कमांड्स है वह फाइल मेनू में रहता है तो यह हो गया अगर हमको एक्सेल से भी बाहर निकलना है तो एक्सेल से बाहर निकलने के लिए यहां पर दिया हुआ है एक्सिट एक्सिट दिया हुआ है एक्सिट पर हम क्लिक करते हैं तो यह एक्सिट हो गया यानि आप हम एक्सेल से भी बाहर आ गया और डेक्स्टॉप पर आ गया यह